हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर वन से कुछ इम्पोर्टेंट एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, charge on a body which carries hundred excess electron is, यानी किसी बॉडी के ऊपर जब हंड्रेड एक्सेस इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं तो उसके ऊपर जो चार्ज होगा वो हमें बताना है। तो देखिए, हमें पता है कि कहीं पर भी किसी पार्टिकल की जो चार्जिंग होती है, यानी कि उसके ऊपर जो चार्ज आता है, चाहे वो पॉजिटिव चार्ज हो चाहे वो नेगेटिव चार्ज हो, आपको पता है जैसे चार्ज दो टाइप का होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव। पॉजिटिव कब होता है? जब वहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो जाती है, और नेगेटिव चार्ज कब आता, आता है वहाँ पर जब उस बॉडी के ऊपर या उस पार्टिकल के ऊपर इलेक्ट्रॉन जो है एक्सेस में आ जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हंड्रेड एक्सेस इलेक्ट्रॉन है, यानी कि क्या हो गए, चार्ज कैसा होगा वहाँ पर, नेगेटिव होगा। अभी एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज हमें पता है कितना होता है, एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर minus one point six multiply by ten raise to the power minus nineteen coulomb, ठीक है, इतना चार्ज होता है एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर। और यहाँ पर हंड्रेड एक्सेस इलेक्ट्रॉन हुए हैं तो कितना चार्ज हो जाएगा, हंड्रेड से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा minus one point six multiply by ten raise to the power minus seventeen coulomb, ठीक है। तो अब इसका जो सही आंसर है वो आएगा सी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है the value of absolute electrical permittivity of free space, ठीक है। तो फ्री स्पेस की जो एब्सोल्यूट इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी होती है, जिसको हम ई नोट से लिखते हैं, ठीक है, जैसे एप्सिलॉन होता है, एप्सिलॉन नोट से लिखते हैं हम उसको, तो उसकी वैल्यू हमें यहाँ पर बतानी है कि उसकी वैल्यू कितनी होगी, ठीक है। तो उसकी वैल्यू देखो यहाँ पर क्या होगी, देखो सबसे पहले आपको इस तरह के जब क्वेश्चन आते हैं जहाँ पर चार ऑप्शन इस तरह से दिए होते हैं, तो कई बार तो उनका जो है हमें सिर्फ यूनिट देखकर ही पता चल जाता है कि सही आंसर क्या है। तो यहाँ पर आप देखो यूनिट क्या होती है एब्सोल्यूट इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी की, तो वो यूनिट होती है coulomb square per newton per metre square. तो यहाँ पर पहले यूनिट देखेंगे, कूलम स्क्वायर पर न्यूटन कहाँ पर है, देखो जो ऑप्शन सी है यहाँ पर देखो coulomb square per newton per metre square है, और उसके बाद जो ऑप्शन डी है यहाँ पर कूलम स्क्वायर न्यूटन है, ठीक है, यानी कि ये तो हो नहीं सकता। तो यहाँ पर जो यूनिट है जो मैच कर रही है वो ऑप्शन सी की मैच कर रही है, तो आपका जो सही आंसर जो होगा वो होगा सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन है the cause of charging is actual transfer of, ठीक है, जो चार्जिंग होती है किसी पार्टिकल की, किसी बॉडी की, वो किसकी वजह से होती है, क्या ट्रांसफ़र होता है वहाँ पर, तो ऑप्शन है actual transfer of proton, electron, neutron या फिर नन ऑफ these. तो देखो आपको पता है कि जो चार्जिंग होती है उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ही ट्रांसफ़र होते हैं, ठीक है। मान लीजिए एक बॉडी की तरफ अगर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो गए, यानी कि किसी पार्टिकल के ऊपर इलेक्ट्रॉन आ गए तो नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, उस पार्टिकल से उस बॉडी से इलेक्ट्रॉन अगर चले गए तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, ठीक है। तो किस एक्चुअल ट्रांसफ़र किसका होता है, इलेक्ट्रॉन्स का होता है, ठीक है। प्रोटॉन ट्रांसफ़र नहीं होते, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे जो राइट आंसर होगा वो होगा इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है।
तो यहाँ पर जो आपका है राइट आंसर जो है वो है इलेक्ट्रॉन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्थ जो है, what decides the transfer of electron from one material to another, ठीक है। देखो क्या चीज़ है जो डिसाइड करती है कि इलेक्ट्रॉन एक मटेरियल से दूसरे मटेरियल में जाएंगे। फॉर एग्जांपल जैसे हमने किया था कि जब एक ग्लास रोड को सिल्क क्लॉथ से हमने रब किया था तो ग्लास रोड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया था और सिल्क क्लॉथ के ऊपर नेगेटिव चार्ज आया था। तो ये कौन डिसाइड करेगा कि किसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, किसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा? तो ये यहाँ पर डिसाइड करेगा। ऑप्शन जैसे दिया work function, temperature, amount, colour. तो देखो टेम्परेचर का इससे कोई लेना देना नहीं है, अमाउंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ना ही कलर से। तो जो वर्क फंक्शन है, ठीक है, तो देखो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा वर्क फंक्शन, ठीक है। तो किसी पार्टिकल का या उस मटेरियल का जो वर्क फंक्शन होगा वो डिसाइड करता है कि वहाँ से इलेक्ट्रॉन जाएंगे या वहाँ पर इलेक्ट्रॉन आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फिफ्थ हमारा जो है चार्ज इम्बैलेंस मीन्स, ठीक है, चार्ज इम्बैलेंस, ठीक है। तो चार्ज इम्बैलेंस का क्या मतलब होगा? देखो जैसे नाम से ही हम देख पा रहे हैं कि इम्बैलेंस, इम्बैलेंस मीन्स किसी चीज़ का बैलेंस नहीं रहना, ठीक है, यानी कि कोई चीज़ जो है समान न रहना, ठीक है, इम्बैलेंस का मतलब ये होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, चार्ज इम्बैलेंस का मतलब क्या होगा? देखो ऑप्शन दिए हैं ऑब्जेक्ट कंटेन्स नो प्रोटॉन, ठीक है, कि यह जो ऑब्जेक्ट है वहाँ पर कोई प्रोटॉन ना हो, कंटेन्स नो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, या फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है नंबर ऑफ प्रोटॉन के बराबर हो, या फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है नंबर ऑफ प्रोटॉन के बराबर ना हो। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? देखो चार्ज इम्बैलेंस का मतलब होता है कि किसी भी बॉडी में देखो जैसे मान लीजिए ग्लास रोड थी तो ग्लास रोड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, इसका मतलब वहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, ठीक है। पॉजिटिव चार्ज क्यों आया वहाँ पर? क्योंकि वहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन बराबर नहीं है, ठीक है। न्यूट्रल जब कोई पार्टिकल हम बोलते हैं, किसी पार्टिकल को किसी बॉडी को जब हम बोलते हैं कि ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल का मतलब ये होता है कि वहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन दोनों बराबर हैं। लेकिन जब वहाँ पर चार्जिंग हो जाती है, चार्ज आ जाता है, तो उसका मतलब वहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन बराबर नहीं है, ठीक है। तो चार्ज इम्बैलेंस का मतलब यही होगा कि वहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन बराबर नहीं है। तो आपका राइट जो आंसर होगा वो होगा यहाँ पर डी, ठीक है। तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिक्स्थ जो हमारा है, after rubbing with silk cloth glass rod gain, glass rod will gain, ठीक है। तो देखो जब ग्लास सिल्क क्लॉथ के साथ किसी ग्लास रोड को हम रब करेंगे तो ग्लास रोड के ऊपर कौन सा चार्ज आएगा ये हमें बताना है, ठीक है। तो देखो ऑप्शन है इसके negative, positive, no charge, none of these. तो आपको पता है ग्लास रोड को जब सिल्क क्लॉथ के साथ रब किया जाता है तो ग्लास रोड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है, तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेवन्थ है वन माइक्रोकूलम, ठीक है, किसके बराबर होता है वन माइक्रोकूलम? तो देखो माइक्रोकूलम होगा ten raise to the power minus six coulomb के, ठीक है। तो आपको देखो पता है कि जैसे यहाँ पर लिखा है माइक्रोकूलम, ठीक है, तो जो ये माइक्रो होता है, ठीक है, ये हम इलेवेंथ क्लास में भी हमें इस तरह की ये पढ़ते हैं वहाँ पर, ठीक है, माइक्रो, मिली, ठीक है, नैनो, इसी तरह से हम जैसे अभी माइक्रो का मीन्स क्या होगा, देखिए वन माइक्रो कूलाम लिखा है यहाँ पर, ठीक है, वन माइक्रो कूलाम, तो माइक्रो का मतलब होता है टेन की पावर माइनस सिक्स, तो ये हो जाएगा आपका वन माइक्रो कूलाम चार्ज जो है किसके बराबर होगा, वो ten raise to the power minus six coulomb के, ठीक है। तो सही आंसर क्या हुआ इसका, बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, एट्थ क्वेश्चन है, out of glass rod and silk cloth work function of glass is, ठीक है। तो हमें यहाँ पर बताना है कि किसका वर्क फंक्शन जो है, वर्क फंक्शन ऑफ ग्लास, हाँ ग्लास का वर्क फंक्शन बताना है हमें कि ग्लास का वर्क फंक्शन क्या होगा, स्मॉलर होगा, लार्जर होगा, इक्वल होगा, नन ऑफ दीज, ठीक है। देखो हमें पता है कि ग्लास रोड और सिल्क क्लॉथ को जब रब किया जाता है तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जाते हैं, हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन जो है ग्लास रोड से सिल्क क्लॉथ के ऊपर जाते हैं। अभी ग्लास रोड से इलेक्ट्रॉन कब जाएंगे, जब उसका वर्क फंक्शन कम होगा, ठीक है। तो ग्लास रोड का जो वर्क फंक्शन है वो क्या होगा, स्मॉलर होगा। तो आपका जो आंसर है इसमें वो ए है, ठीक है, कि जो वर्क फंक्शन है ग्लास रोड का वो स्मॉलर है, ठीक है, इसलिए वहाँ से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नाइन्थ जो है, लीनियर चार्ज डेंसिटी जिसको हम लैम्डा से लिखते हैं कैन बी रिटन एज, उसको हम किस तरह से लिख सकते हैं। तो देखो जो चार्ज डेंसिटी होती है, linear surface charge density, volume charge density, तीन तरह की हम पढ़ते हैं। तो लीनियर में क्या होता है कि चार्ज जो एक लाइन के ऊपर डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, तो वहाँ पर लीनियर चार्ज डेंसिटी जो लैम्डा होती है उसको हम क्या लिख सकते हैं, टोटल चार्ज, ठीक है। कैसे लिखेंगे उसको, टोटल जो चार्ज होता है, ठीक है, आपका जो मान लीजिए उस लाइन के ऊपर टोटल चार्ज मान लीजिए क्या हुआ है, और उस जो लाइन है उसके ऊपर उसकी लाइन की लेंथ, टोटल लेंथ उसकी मान लीजिए एल है, तो उसको हम ऐसे लिखेंगे, ठीक है, यानी कि लैम्डा जो होगा, lambda is equal to Q divided by L, ठीक है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा इसमें, ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन है ये टेंथ, इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी, ठीक है, electrical permittivity of a medium can be written as. तो देखो किसी मीडियम की जो इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी होती है मीडियम की, उसको हम ई एम से लिखते हैं, एप्सिलॉन, देखो एप्सिलॉन नोट तो होती है वैक्यूम की, एप्सिलॉन एम अगर लिखेंगे वो मीडियम की होती है, ठीक है। तो उसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, हमें यहाँ पर ये बताना है। तो देखो हम जो जनरली हमारा जो फॉर्मूला होता है, जो इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी हम लिखते हैं ई एम मीडियम की, ठीक है, तो ये आपका किसके बराबर होता है, इसको हम लिखते हैं, एक तो आपकी वैक्यूम की परमिटिविटी लिखते हैं और इनटू में लिखते हैं रिलेटिव परमिटिविटी, ठीक है। इनटू में क्या लिखते हैं, रिलेटिव परमिटिविटी। देखो रिलेटिव परमिटिविटी क्या होती है, ये हमें बताती है कि एक तरह से हमें क्या करती है, कंपैरिजन करती है कि जो मीडियम की परमिटिविटी है वो वैक्यूम से कितनी ज़्यादा या कम है, रेशो होता है मीडियम की परमिटिविटी का और वैक्यूम की परमिटिविटी का। तो यहाँ पर देखो जब हमें वैक्यूम की परमिटिविटी की बात आती है तो वहाँ पर हम ई एम को सीधा ई नोट लिख देते हैं, क्योंकि जो वैक्यूम के लिए जो रिलेटिव परमिटिविटी होती है ई आर होती है उसकी वैल्यू वन होती है, तो वहाँ पर सीधा इसको ई नोट लिखते हैं। अभी यहाँ पर हमें बताना है, जनरली हमें बताना है कि मीडियम की परमिटिविटी को हम क्या लिखेंगे, तो हम ई एम को लिखते हैं E naught into E R. तो इसका राइट आंसर क्या होगा, A, E naught into E R, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। तो ये थे आपके ten multiple choice question first chapter से इलेक्ट्रोस्टैटिक में, ठीक है।